नमस्कार दोस्तों, हमारे इस चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम लोग पढ़ेंगे microorganism and viruses friend and foe के बारे में। ठीक है, पढ़ने से पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड बेल आइकन को प्रेस कर देना। ठीक है, चलो स्टार्ट करते हैं। Microorganism and viruses friend and foe, सूक्ष्मजीव और Viruses, ठीक है, जो कि हम लोग का Friend and foe यानी मित्र और दुश्मन। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। इस टॉपिक में हम लोग टर्म्स टू रिमेंबर है हम लोग का microbes, sites, vaccines, pathogens, carriers, pasteurizations, nitrogen fixations. ये थोड़ा इंपॉर्टेंट हम लोग के यहाँ टर्म है, ध्यान देंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। Microorganism यानी इसका डेफिनेशन है the living organism which can not be seen by the naked eyes are the called microorganisms और माइक्रोब्स। यानी वैसा सजीव जीव जिसको क्या है हम लोग नंगी आंखों से देख नहीं सकते वो Microorganism कहलाता है या फिर माइक्रोब्स कहलाता है। माइक्रोब्स का मतलब ये होता है Microorganism का, यानी micros means small, bios means life. ठीक है, यानी जो बहुत छोटा यानी जिसका जीवन बहुत छोटा होता है, ठीक है, वो Microorganism कहलाता है। Some of this can however be seen with the help of magnifying glass और माइक्रोस्कोप। और हम लोग कभी कभी इसको मैग्नीफाइंग ग्लास के या फिर माइक्रोस्कोप की सहायता से हम लोग देख पाते हैं। Some general characteristics of microorganism are, हम लोग के सामने यहाँ पे कुछ उसका जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स है Microorganism का जो हम लोग देखेंगे। A microorganism may occur as a single cell और a collection of the cell. यानी Microorganism जो है सूक्ष्मजीव जो यहाँ पे क्या है वो या तो सिंगल सेल यानी एक कोशिकीय या फिर बहुत सारे कोशिकीय में पाए जाते हैं। Microorganism are the very small in size, सूक्ष्मजीव बहुत छोटा आकार में होते हैं। This can not be the seen with the naked eye, और इसे हम लोग नंगी आंखों से देख नहीं सकते हैं। This can be seen with the microscope, that is why these are the called microorganism. ठीक है, और इसे हम लोग माइक्रोस्कोप की सहायता से देख सकते हैं, इसी कारण से हम लोग Microorganism कहते हैं। देख लेते हैं थोड़ा सा माइक्रोस्कोप के बारे में। माइक्रोस्कोप एंटोन वैन लीवेनहुक, ठीक है, Anton van Leeuwenhoek of the Holland was the first scientist to the observe microscopic plant and other organism including bacteria with the help of microscope. Microscope की सहायता से यानी कि एंटोन वैन लीवेनहॉक जो कि हॉलैंड का एक साइंटिस्ट था, जो कि माइक्रोस्कोपिक प्लांट को या फिर अदर ऑर्गेनिज्म को, वो बैक्टीरिया को क्या है माइक्रोस्कोप की सहायता से उस पर स्टडी किया है। ठीक है, इसके बाद देखते हैं सम अदर कैरेक्टरिस्टिक्स है उसका। Microorganism are the found everywhere, ठीक है, यानी सूक्ष्मजीव हर जगह पाए जाते हैं। In the air, in the water, हवाओं में, पानी में, इन the soil, ठीक है, मिट्टी में, डिजर्ट और मार्शली लैंड, ठीक है, सूखा वाले जगह में, डिजर्ट में, and the also inside the bodies of other living organism, और जो कि किसी भी सजीव के अंदर भी पाए जाते हैं, ठीक है। Microorganism are capable of existing in the extreme condition of the temperature and the dryness by forming a hard outer covering called cyst. और यहाँ पे क्या है, Microorganism जो कि capable existing the extreme condition, वो एक्सट्रीम कंडीशन के रूप में एग्जिस्टिंग करना चाहता है of the temperature and the dryness of the by forming a hard outer covering से सिस्ट, यानी वो अपने आप को एक ऐसा टेम्परेचर एंड the dryness में वो अपने आप को ढाल लेता है और वो एक हार्ड कवर सेल बना लेता है, उसको सिस्ट हम लोग बोलते हैं, ठीक है। When the conditions becomes favourable, अब उसका कंडीशन फेवरेबल होता है, they come out the their cells multiply and the go growth and the their life cycle. और उसका कंडीशन अगर वो फेवरेबल हो जाता है तो वो अपने सेल से बाहर आ जाता है और उसके बाद वो अपने लाइफ साइकिल को मल्टीप्लाई करके वो ग्रोथ करना स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। लाइफ साइकिल में अब फिर वो ग्रो करना स्टार्ट हो जाता है। सम पॉइंट इसके बाद है, some microorganism are helpful to us, और कुछ Microorganism जो है हम लोग के सामने हेल्पफुल होता है, whereas many of the them are the harmful because they causes many diseases. Microorganism हम लोग के लिए कुछ यूजफुल भी होते हैं और जबकि कुछ हार्मफुल भी होते हैं, क्योंकि उसके कारण से हम लोग को कुछ बीमारियां भी उत्पन्न हो जाती है। There are four major group of microorganism, और यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं कि Microorganism को हम लोग यहाँ पे फोर पार्ट में डिवाइड कर रखे हैं, bacteria, fungi, algae and the protozoa, ठीक है। बैक्टीरिया का कुछ पार्ट हैं bacilli, spirilla, cocci, fungus, bread mould, penicillium and aspergillum. इसके बाद है अलगाई का क्लेमोडोनमस, नॉस्टॉक एंड ऑस्ट्रिकोलिडिया, ये क्या है, अलगाई का पार्ट है। और protozoa amoeba, paramecium and euglena, ये क्या है, प्रोटोजोआ का पार्ट है, ठीक है, जो कि आप यहाँ पे इस फिगर में देख रहे होंगे बारी बारी से। इसके बाद हम लोग देखेंगे, do you know bacteria reproduces every 9.5 minutes, E coli produces every 20 minutes. Bacteria जो है यहाँ पे रिप्रोड्यूस 9.5 मिनट में, प्रत्येक 9.5 मिनट में अपना रिप्रोड्यूस करता है, लेकिन ई कोलाई जो है रिप्रोड्यूसेस एवरी 20 मिनट में करता है, ठीक है। इसके बाद हम लोग देखेंगे viruses.
Viruses and virus are the sub microorganism that have the characteristics of the both and the living and non living things. Virus एक सब Microorganism है ना, जो कि उसका मेन कैरेक्टरिस्टिक्स ये होता है कि वो लिविंग थिंग्स भी होता है और नॉन लिविंग थिंग्स भी होता है। The name of viruses are derived from the name of the respective host और from the name of the diseases caused. ठीक है, यानी कि name of the viruses are derived from the name of the respective host और the from of the name of the diseases caused. इसके कारण यानी वो डिजीजेज के कारण ही इसका नाम वायरसेस रखा गया है। Name of the host diseases caused यानी कि cell of tobacco canker, bacteria, measles, foot and the mouth diseases. Name of the viruses यानी टोबैको मोसिक वायरस जो कि TMV है ना। बैक्टीरिया यानी बैक्टीरिया, बैक्टीरियोफेज यानी बैक्टीरिया ईटर है। मिल्स यानी मिल्स वायरसेस है। Foot and mouth diseases, foot and mouth diseases virus यानी FMDV। The main features of viruses are the described below. और यहाँ पे हम लोग देखेंगे वायरस का क्या क्या मेन फीचर्स हैं वो हम लोग देखेंगे। Viruses inhabit and the reproduce only inside the cell of living organism such as plant, animal and human beings. Virus का मेन हैबिटेट, मेन आवास जो होता है एंड वो रिप्रोड्यूस ओनली फॉर किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म के सेल में करता है, जो कि वो किसी प्लांट में करेगा या किसी एनिमल में करेगा या फिर किसी ह्यूमन बींग्स में करेंगे। जैसे कि अभी कोविड-19 जो है, कोरोना वायरस जो है, हर हमेशा क्या है वो ह्यूमन बींग्स के अंदर ही वो रिप्रोड्यूस कर रहा है। ठीक है, Viruses obtain their food from the host cell और वो होस्ट सेल के थ्रू वो अपना भोजन को प्राप्त कर लेता है। ठीक है, viruses and are smaller than the smallest known cell about 0.015 micron to 0.2 micron. ठीक है, वायरसेस जो होता है, वायरस यहाँ पे सबसे छोटा साइज में यहाँ पे होता है और उसका जो साइज होता है 0.015 माइक्रोन टू लेकर 0.2 माइक्रोन के आसपास तक होता है। Viruses can not be seen by the simple microscope, यानी वायरस को हम लोग सिंपल माइक्रोस्कोप की सहायता से नहीं देख सकते। This can however be seen under electron microscope. ठीक है, हम लोग इसे इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप की सहायता से देख सकते हैं। इसके बाद हम लोग के सामने है viruses exhibit and a variety of the shape such as rod like, spherical, polygonal, many sided etc। यानी कि वायरस का जो साइज है वो अलग अलग साइज में यानी डिफरेंट साइज में पाए जाते हैं। ठीक है, shape of the various viruses are the shown below. आप यहाँ पे देखेंगे जो कि अलग अलग उसका जो आकार है वायरस का वो हम लोग यहाँ पे देखेंगे।
इन्फ्लुएंजा वायरस का देखेंगे, वैक्सीनिया वायरस का देखेंगे आप, बैक्टीरियोफेज का, स्ट्रक्चर ऑफ HIV, ठीक है, यहाँ पे स्ट्रक्चर ऑफ HIV है, ठीक है, इन्फ्लुएंजा वायरस है, वैक्सीनिया वायरस है, बैक्टीरियोफेज है, टोबैको मोशियक वायरस है एंड एक लास्ट है एडिनो वायरस है। ये सारे के सारे वायरसेस का जो फिगर यहाँ पे दे रखा है वो अलग अलग टाइप्स में पाए जाते हैं। वो रॉड लाइक स्ट्रक्चर भी होता है, स्फेरिकल भी होता है, पॉलीगोनल भी होता है। जैसे फॉर एग्जांपल ये पॉलीगोनल है, अलग अलग तरीके का है, ठीक है। ये रॉड लाइक स्ट्रक्चर है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, when a virus enters a cell of it host, ठीक है, यानी कि जब एक जो वायरस होता है किसी भी होस्ट में वो इंटर कर लेता है, it multiplies and a large number of the virus particles and the produce. और जो किसी भी सेल में अगर वो वायरस इंटर कर जाता है तो वो multiplies and the large number of viruses particles are the reproduce, यानी वो बहुत सारे नंबर में यानी कि अपना एक ही प्रजाति का अलग अलग, ठीक है, और बहुत सारे नंबर में वायरस को उत्पन्न कर लेता है। At this stage the host cell burst and new viruses particles may then enter into the other cell, और वो धीरे धीरे पूरा के पूरा अपने बॉडी में वो इंटर कर लेता है। Habitat of microorganism, where do microorganism live, यानी कि Microorganism कहाँ रहता है, देखते हैं हम लोग। Microorganism are the found everywhere, जैसा कि हम लोग जानते हैं कि सूक्ष्मजीव सभी जगह पाए जाते हैं। Therefore they can live in all types of the habitat, और इसी कारण वो सभी प्रकार के आवास में वो रह सकते हैं। Their habitats can be any all of the following, और उनका जो हैबिटेट है, आवास है, रहने का जगह है, सारे जगह होंगे। देखेंगे air, water including hot spring water and the ice, cold water, salty sea water, यानी वाटर जो है सब तरीके का वो वाटर में रह सकता है। स्प्रिंग वाटर में भी रह सकता है, आइस कोल्ड वाटर में भी रह सकता है, साल्टी सी वाटर में भी रह सकता है। Soil including the soil of desert and the marshy land, यानी कि जो सॉइल है किसी भी प्रकार के वो सॉइल में रह सकता है। Dead and decaying organism matter में भी वो रह सकता है, यानी मरा हुआ अवशिष्ट पदार्थ में भी वो रह सकता है। Inside the body of humans and the animals, वो ह्यूमन एंड एनिमल्स के भी बॉडी के अंदर भी रह सकता है, ठीक है। Some microorganism grow on other organism while some other exist freely, कुछ जो Microorganism है वो किसी दूसरे ऑर्गेनिज्म के साथ ग्रो करता है, लेकिन कुछ जो है अपना फ्रीली एग्जिस्ट करता है। Microorganism like amoeba may live alone, whereas fungi and bacteria may live in the colonies, ठीक है। आने की Microorganism जो कि अमीबा है वो अकेला जीना पसंद करता है, एंड जो whereas fungi and bacteria है वो कॉलोनाइज के साथ रहता है, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे यहाँ पे So now you know, जो कि आप यहाँ पे पढ़े, the organism which are too small to be seen by the naked eye and can be seen by only through a microscope are the called microorganism और माइक्रोब्स। यानी कि वैसा जीव जिससे हम लोग, जो बहुत छोटा होता है, जो हम लोग अपनी नेक्ड आंखों से देख नहीं सकते, उसे हम लोग ओनली फॉर थ्रू माइक्रोस्कोप से देख सकते हैं, वो Microorganism या फिर माइक्रोब्स कहलाता है। ये microorganism may be unicellular और मल्टीसेलुलर। Microorganism या तो वो यूनिसेलुलर होंगे या तो फिर मल्टीसेलुलर होंगे। Microorganism can be founded in air, in water, in soil. Microorganism वो water, air, soil, desert, marshy land and also inside the bodies of the other living organism. यानी कि Microorganism जो है वाटर में, सॉइल में, डिजर्ट में या फिर किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म के बॉडी में भी पाए जाते हैं, रह सकते हैं। Four major groups of the microorganism are bacteria, fungi, algae and protozoa. एक क्या है उसका फोर यानी चार जो सबसे इंपॉर्टेंट ग्रुप है वो यहाँ पे दे रखा है। Viruses are considered microbes but they are different from the other microorganism. Viruses जो है कि सबसे अलग कंसीडर्ड माइक्रोब्स है because वो क्या होता है different from the other micro. वो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि वो सबसे अपने जितने भी Microorganism है वो सबसे अलग होता है। They reproduce only inside the host cell which may be bacterium and the plant और एनिमल सेल। और वो क्या होता है किसी भी बॉडी के अंदर, होस्ट सेल के अंदर ही रिप्रोड्यूस करता है और which may be a bacterium, ठीक है, and the plant animal cell के अंदर ही वो रिप्रोड्यूस करेगा। ओरल क्वेश्चन है, आप लोग यहाँ पे ओरल क्वेश्चन कर लेंगे। और हम लोग का यहाँ पे एक लास्ट है Microorganism एंड अस, ठीक है, इसके बारे में हम पढ़ लेते हैं थोड़ा सा और उसके बाद हम लोग डिटेल से पढ़ेंगे। Microorganism play very important role in our lives. सूक्ष्मजीव जो है हम लोग के इंपॉर्टेंट लाइफ में, ठीक है, क्या महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं वो हम लोग देख लेते हैं। Based on their behaviour this can be divided into two classes. हम लोग इसे दो क्लासेस में डिवाइड कर सकते हैं, जैसा कि हम लोग का चैप्टर का नाम ही था microorganisms and viruses friend and foe, यानी फ्रेंडली Microorganism एंड हम लोग के साथ क्या फ्रेंडली व्यवहार करता है, क्या बिहेवियर उसका है, एंड हार्मफुल माइक्रो ऑर्गेनिज्म्स, और जो हम लोग देखेंगे क्या हम लोग इसके साथ, हम लोगों के साथ इसका क्या व्यवहार है, हार्मफुल है, ठीक है, इसके बारे में हम लोग नेक्स्ट डे पढ़ेंगे। Thanks for watching. Video को लाइक एंड शेयर करें। Thank you.